आज हम पढ़ेंगे नाव वा धारा वोट एंड इस्ट्रिंग इसमें हम यह देखेंगे कि एक बार नाव धारा की दिशा में चलेगी और एक बार धारा के विपरीद दिशा में तो पहला है धारा की दिशा में जब नाव धारा की दिशा में चलती है जब नाव धारा की दिशा में चलती है तो इसको बोलते हैं अनुप्रवाह अनुप्रवाह बोलते हैं जो यदि नाव धारा की दिशा में चले तो इसे अनुप्रवाह बोलते हैं इंगलिस में इसको बोलते हैं डाउन स्क्रीम डाउन स्क्रीम दूसरा होता है धारा के विपरीद दिशा में यदि नाव धारा के विपरीद दिशा में चले से से इसे हम इन बोलते है इंगलीश में इसको अपस्ट्रीम यह कि दारा की दिशा में नाम चले तो अनुप्रवाः डाउन स्ट्रीन. सब्सक्दूंढ़ के ईसमें 3 आ 4 नियम पढ़ा है dalvra पूल डूल ये हैं कि माल लिया की धारा की दिशा में यानी की अनूप्रवाह करीba दूंस्ट्रीम नाव कि स्पीड है एक्स कीलो मीटर पर हूर। luckily में डाव फे सिम्सेंट नाव कि समय सकता है अप स्ट्रीम मनि हुआ ज़िए है आप सिटिम में स्पीड है वाई किलो मेटर अ कित थारा की दिशा में एक्स किलोमेटर पर आप और धारा की मिफ्रीत दिशा में वाई किलोमेटर पर आप तो इसमें हमें पूछेगा की इसमें पूछेगा की नाव की स्पीड क्या है नाव यानि की बोड की स्पीड शांत धारा में नाव की चाल शांत धारा में तो स्थी शारा में क्या होगी तो यह पूछाब तो जाएगा X plus Y by 2 भारा की दिशा में नौकाचार प्लस भारा की भी दिशा में नौकाचार दिवाइड बाइट कु आप स्क्रीम विलासिटी प्लस वाय लिए इस्ट्रीम वेलासिटी अपन टू होती है नाव की चाल सांद धारा में धारा ये अम इसमें पुझेगा धारा की धारा का चाल क्या है धारा की चाल कि धारा की चालों की एक्स माइनस वाई अपानबवन टूला यह फार्मूला है दो फार्मूला है यह रूलनमबर वन था प्रेंघापटू रूल न्यूसित भाकष्रोच धिया रहां कुशानी तों हिंग नानी है और ड्रॉस्क्रीन डहें पाप्स्किलोमेटर परार आपके दाव्टेम वलोसिति इस फाइफ किलोमेटर परार अबस्त्रीम कि वेलोसिति इस वडू किलोमेटर परार तो जाएगी नाओ की चाद्धार नही है स्टिल वाटर वोट वेलासिव एक्स प्रस्वाइब की फाइफ प्लस पॉर बाइब तू नौ गटा दो 4.5 किलो मेंटर पर इसी में सुछ देगा अगर धारा की चाल धारा की चाल गोट की स्पीड एक्स प्लस वाइब यानिकी 4.5 किलो मेंटर पर आग धारा की चाल निकालनी है हमें एक्स माइनस वाइब यानिकी 1 बाइब तू हो जाएगा 0.5 किलो मेंटर पर आग इसमें अभी एक चीज देखना है जो में इसका कॉंसेप्ट है इसके सुरुआर कैसे कुष्चन की करेंगे उसमें एक चीज देखना है अगर नाओ की चाल दी उलिया नाओ की चाल दी है एक्स किलो मेटर पर आग एक्स किलो मेटर प्रतिगणटा नाओ की चाल दी है कि और दारा की चाल है तो है रूर मेंन और तू है है नाओ की सब्सक्राद इंड़ के छाव ही क्लों पेंड़ा तो पूचे गांगे डाउन स्ट्रीं में है कि डावी स्ट्रीम में से नावी की चाल क्या होगी है नावी चाल मूतले गणरलोंस्ट्रीम मतलब एक ही मिल जाएगी तो हम यह नि रहे तरह करेंगे जोड बdlesे एक्ष्पलस वाई किव소 किलो मीटर पर आर डाउन स्ट्रिंग में यानि कि उर्धु प्रवाह में जब दोनों की दिशा भी परीथ है नाव इधर से चल रही है तो यह पहला केस यह हो जाएगा दूसरा केस यह होगा कि नाव ऐसे चल रही है और धारा ऐसे चल रही है इसमें ताइम ज्यादा लगेग देखा जायं तो तो इधर चल रही है लेकि भारा इंङरते असे धक्ता पीछे की तरफ दे रही है पीछे की तरफ तक अपोस कररें तो इसका मत्राइफ इसकी जो नेट वैल沒關係 है वो कम हो जाएगी तो आप स्ट्रीम में कि आप स्क्राइब कि यारी कि उर्धु प्रवा विप्रीद दिसा देखिए विप्रीद हो और यह साथ है तो विप्रीद दिसा में नाव कि चाल क्या होगी कि एक्स माइनस वाई किलो मिल्टर यह सब नोट करते रहेगा यह फार्मूला है देखिए पहला नियुम बताया था हमने दोनों को जो डाउन इस्ट्रीम और अप्रस्ट्रीम की वेलोस्टी दिए नाव की चाल निकाल ली थी और धारा की चाल निकाल निकाल ली इसमें नाव की डाउन इस्ट्रीम अनुप्रवाह हो तो एक्स क्लस वाई किलो मेटर पराव आपवश्ट्रीम हो तो एक्स मीनस वाई किलोMi tau यह थाके सबित आखिलिकाल यह किवा नाव की चाल चूधा किलो मिंटर प्रतिड़न अ क्वेच्जशन जहाल किर सक् esa game mean कि नाव की चाल 14 किलोमेटर पर आ रही है धारा के साथ नहीं हुए यह अब देखिए इसमें दिया है धारा के विप्रीट धारा के विपरीद नाव की गती क्या नाव की गती पूछ रहा है धारा के साथ नाव की चाल 14 किलो मेटर पर आप और धारा की गती दी है धारा की गती दी है एक दस्वाने। पांच कीलो मेटर पर धारा के साथ नाव की चाल 14 किलो मेटर पर धारा की गती पांच क्या होगी तो देखेए इसमें अगर देके तो धारा के विपरीद होता है यह चार माइननस एक दस्मनों फांच कितना होगा है दो जस्मनों पांच यह हो गया हमारा ऑर किलोमीटर प्रतित हन्या दारा के साथ 9 की चाल 14 किलो मेटर पर अज्टा है दारा की गती एक दस्पनबव 5 है यह निन दारा की गती 14 का कटी 14 जुर नहीं 4 दारा के साथ 9 की चाल 4 किलो मेटर पर आ देखिये 9 की चाल x यह हो कि x էारा की गति एक दस्मलों पांच यह क्या है y अभी हमने फार्मूला बताया कि 9 की चाल x-y होगी अप इस्ट्रीम में अप इस्ट्रीम में विपरीद दिशा में विपरीद दिशा में नॉट इस्ट्रीम क्या होगी पुछा है तो x minus y c- 1.5 होगा अभी हमने दो नियम बताए हैं धारा नाव और धारा में और भी दो तीन नियम हैं और उसके बाद कुछ सवाल देखिए अगले लेक्चर में जेकिने कि क्या होता है अभी खिलाल बस ये दो तीन नियम बताए जाए हैं इस पर तक तक प्रैक्टिस कीजिए अगले वीडियो अभी अगले और वीडियों बताए जाएंगे इसके वाल और कुछ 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 सब्सक्राइब धनिमाद करें दो